Hey 6Science, Welcome to today's class of Divine Public School हमने पिछली क्लास में एक टॉपिक पढ़ा था Changes Goes by Heat आज हमें एक नया टॉपिक पढ़ने वाले है Changes Goes by Force इसको समझने के लिए सबसे पहले हमें Force का मतलब समझना पढ़ेगा Force का मतलब होता है ताकत लगाना किसी को पुश करते समय या पुल करते समय हम लोग ताकत का यूज़ कर सकते है तो Force को हम Easy Way में कह सकते है Push और Pull Force is a push of pull acting on a body which tends to change state of rest of motion अगर किसी भी object के उपर हम push लगाएं या पुल करें तो हम उसका state of rest या motion चेंज कर सकते है इसका मतलब है अगर वो stable है एक ही जगह पे रखी हुई यह चीज कोई chair और आपने उसको जोड से किक गया आपने उसको जोड से push किया तो वो rest से किस में चली जाएगी motion में और इसी तरह से अगर कोई object motion में है कोई चीज घूम रही है और आपने उसके बीच में अपना हाथ दे दिया आप लोग पंखे वंखे पर try मत करना इसको कोई भी धागे से कोई चीज बांध रही है आपने उसे आप घुमा रहे हो या कोई भी चीज लटक रही है यह motion में है अगर आप उसे pull करते हो या उसके उपर push लगाते हो तो वो motion से rest में हो जाती है तो force एक प्रकार का push और pull है तो जिस भी body pack करता है वो उसके state को change कर देता है rest हो तो उसे motion में ला देता है और अगर वो object motion में हो तो उसको rest करवा देता है एक force shape और size भी किसी object की या substance की change कर सकता है यहाँ पर आपके सामने एक balloon show किया हुआ और उस balloon के उपर लगाया गया है force उसको push किया जा रहा है जैसे ही उस balloon को हम push करते हैं जो उसका normal size था वो size अब change हो जाता है क्या लिखा गया है यहाँ पर जब एक inflated balloon को प्रेस किया जाता है दो हातों के बीच में उसका shape और size change हो जाता है इसी तरह जब एक bag of wheat floor is pressed अगर कोई आटे से भरा हुआ bag है बोरा है उसको हम लोग प्रेस करें उसके उपर अपन push और pull apply करें तो उसका भी shape change हो जाता है in fact it can be given any shape यहां तक कि उसे कोई सा भी shape दिया जा सकता है जब एक spring को खीचा जाता है spring के उपर force लगाया जा रहा है spring को pull किया जा रहा है तो भी उसका shape और size change हो जाता है metal को जब हम push करते हैं अब metal को कैसे push करेंगे simple सी बात है हम उसके उपर attack करेंगे हतोड़े वतोड़े से उसको hammer करेंगे तो वो उस force के कारण पतली पतली sheets के अंदर convert हो जाता है तो हम लोग ये 3-4 example से कह सकते हैं कि cost by force force के कारण भी किसी substance की shape और size change की जा सकती है what happen when you squeeze a toothpaste tube क्या होता है जब आप इक toothpaste की tube को दबाते हो उसका shape और size change हो जाता है can you give other examples in which the changes are cost by force क्या आप कुछ और ऐसे examples अपने दिमाग में ला रहे हो जहां force के कारण shape और size change हो जाए ठीक है हमारा next topic है changes cost by mixing mixing करने से भी changes हो सकते हैं क्या चलो देखते हैं इसको भी mixing of two or more things together can also lead to changes दो या दो से ज़्यादा चीजों को अगर मिलाया जाए तो इससे भी changes हो सकते हैं चलो देखते हैं कैसे sugar when mixed with water disappear and the water tastes sweets हाफ बिल्कुल जब हम पानी के अंदर sugar को मिलाते हैं तो पानी के अंदर sugar disappear हो जाती है लेकिन वो disappear होते होते हैं पानी को मीठा कर देती है no solid crystals of sugar are seen there वहाँ पे कोई भी sugar का solid crystal crystal देखा होगा आपने चीनी के छोटे छोटे जो वो रहते हैं molecules उनको आप नहीं देखते इस change को कहा जाता है dissolution dissolution so एक तरह के से दो या दो से ज़्यादा चीजे करने से भी एक तरह का change हो सकता है अभी अभी हमने शुगर को change किया disappear ही कर दिया जब हमने उसको पानी में घोला इस तरह के change केलाते है dissolution क्या हम उस शुगर को उस solution से वापस पा सकते हैं कोई idea है आपके दिमाग में तो इस तरह से हमने इस chapter में देखा कि heat से force से mixing से हम कुछ changes को create कर सकते हैं इन में से कोन-कोन से reversible है और कोन-कोन से irreversible है आप अपने notes बनाते time ये चीज जरूर mention कीजिए यहाँ पे एक chapter और finish हो गया है आपको इसके सारे question answers करने चाहिए जो पीछे दिये हुए हैं अगर आप ऐसा नहीं करोगे तो आप race में पीछे रह जाओगे तो आप अपने notes कंप्लीट कीजिए question answer कंप्लीट कीजिए और जो question का answer आपको समझ में नहीं आ रहा है या जो topic आपको समझ में नहीं आ रहा है उसको आप PTM के जरिए पूँच सकते हैं आप whatsapp में भी comment कर सकते हैं बस आपको page number डालना होगा अपनी प्राची वाली book का तो ये था आपका chapter changes of substance जो भी आपको इसके अंदर query है आप उसके लिए comment जरूर कीजिए that's it